दोस्तों नमस्कार, इलेक्ट्रिकल एंड मोर चैनल में मैं संदीप चौहान आपका फिर से स्वागत करता हूं। दोस्तों आज हम bulb के साथ एक Experiment करने वाले हैं। यहां पर आप देख सकते हैं हमने एक हाथ में bulb लिया है और दूसरे हाथ के अंदर fan वाला Regulator लिया है। इस fan Regulator को हम इस bulb के साथ जोड़ने वाले हैं और हम देखेंगे कि bulb और Regulator को यदि हम सीरीज के अंदर जोड़ देते हैं तो bulb के अंदर क्या परिवर्तन आता है, bulb हमारा किस तरीके से काम करता है। तो यहाँ पर हमने एक bulb होल्डर भी ले लिया है। इस bulb होल्डर के अंदर हम bulb को फिट कर लेंगे और यहाँ पर जो Regulator लिया है उस Regulator को इसके साथ सीरीज में जोड़ दिया जाएगा। सबसे पहले हम fan Regulator को इस होल्डर के साथ सीरीज में जोड़ देते हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं सीरीज में इस तरीके से आपको जोड़ना होगा। यहाँ पर हमने एक तार fan Regulator का लिया है और एक तार bulb होल्डर का लिया है। इन दोनों को आपस में ट्विस्ट करके इस तरीके से जोड़ देंगे और टेप लगा देंगे। यहाँ पर हमने bulb होल्डर को Regulator के साथ कनेक्ट कर दिया है। अब इस bulb होल्डर का जो दूसरा वाला वायर है उसके साथ हम छोटा सा एक वायर और जोड़ देंगे। यहाँ पर आप देख सकते हैं हमने एक येलो कलर का वायर लिया है। इस येलो कलर के वायर को हम इस रेड कलर के वायर के साथ जोड़ देंगे। यहाँ पर जो आप Regulator देख रहे हैं इस Regulator के साथ इस वायर को भी कनेक्ट कर देंगे। यहाँ पर हमारा कनेक्शन कंप्लीट हो चुका है। आप देख सकते हैं हमने इस Regulator को bulb के साथ सीरीज में जोड़ दिया है। अब हम एक्सटेंशन बोर्ड लेंगे और एक्सटेंशन बोर्ड के अंदर इन दोनों वायर को जोड़ देंगे, जिससे हमारे bulb के अंदर सप्लाई चली जाएगी। यहाँ पर हमने होल्डर के ऊपर bulb को भी लगा दिया है। Bulb को चालू करने से पहले हम Regulator को थोड़ा सेट कर लेंगे। Regulator के अंदर जो हाईएस्ट पोजीशन होगी उस पर हम Regulator को सेट कर लेंगे। उसके बाद हम पावर सप्लाई को चालू करेंगे। आप देख सकते हैं जैसे ही हमने पावर सप्लाई को चालू किया है तो हमारा bulb पूरी रोशनी दे रहा है, हमारा bulb जलने लगा है।
अब हम Regulator की पोजीशन को फिर से कम पर कर देंगे और bulb को चालू करेंगे। आप देख सकते हैं जैसे ही हमने bulb को चालू किया है तो हमारा जो bulb है वो बहुत कम रोशनी दे रहा है।
अब हम इस Regulator के द्वारा इस bulb को कंट्रोल करके देखते हैं कि bulb के अंदर क्या होता है। आप देख सकते हैं जैसे ही हम Regulator को घुमा रहे हैं तो हमारा bulb की रोशनी भी चेंज हो रही है। यहाँ पर आप देख सकते हैं जैसे ही हम Regulator की पोजीशन ज़ीरो से बढ़ा रहे हैं तो यहाँ पर हमारे bulb के अंदर रोशनी भी बढ़ रही है। आपको पता ही है कि fan Regulator जो होता है वह हमारी fan की स्पीड को कम और ज़्यादा करने के काम आता है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं इस fan Regulator से हम हमारे bulb की रोशनी को भी कम और ज़्यादा कर सकते हैं। यहाँ पर जैसे ही हम fan Regulator को बढ़ा रहे हैं तो हमारे bulb की रोशनी बढ़ रही है और जैसे ही हम इसको डाउन कर रहे हैं तो हमारे bulb की रोशनी भी कम हो रही है। तो फ्रेंड्स, इस Experiment का यूज करके आप bulb की रोशनी को कम और ज़्यादा कर सकते हैं। अब हम देख लेते हैं कि हमारा bulb कितनी पावर लेता है। पावर को मापने के लिए हमने यहाँ पर मल्टीमीटर ले लिया है। आप देख सकते हैं अभी हमारा जो bulb है वह 0.2 एम्पियर ले रहा है, मतलब अभी हमारे bulb की रोशनी जो है वो कम है और 0.2 एम्पियर ले रहा है। अब हम धीरे-धीरे इसकी रोशनी को बढ़ाने वाले हैं।
आप देख सकते हैं जैसे ही हम इसकी रोशनी को बढ़ा रहे हैं, यहाँ पर हमारा जो एम्पियर है वो भी बढ़ने लगा है। मतलब इस Regulator से हम हमारी पावर को भी कंट्रोल कर सकते हैं, पावर को भी बचा सकते हैं। अब हम इसकी रोशनी को पूरी कर देते हैं। आप देख सकते हैं अभी हमारा bulb पूरी रोशनी में जल रहा है और यहाँ पर 0.4 एम्पियर ले रहा है। इसका मतलब है कि हमारा जो bulb है वह Regulator के द्वारा कम पावर कंज्यूम करेगा। जब हम Regulator की पोजीशन को कम पे रखेंगे तो हमारा bulb कम जलेगा और कम पावर लेगा, और जब हम इसको फुल कर देंगे तो ये ज़्यादा पावर लेगा। इस तरीके का यूज करके हम काफ़ी सारी बिजली को बचा सकते हैं। जैसा कि यहाँ पर आप देख सकते हैं जैसे ही हम इस Regulator को कम कर रहे हैं तो हमारा जो bulb है वह कम पावर ले रहा है। तो इस तरीके का प्रयोग हम घर पे भी कर सकते हैं। घर में हम bulb के अंदर इस तरह का Regulator लगाकर उसकी रोशनी को कम करके पावर को बचा सकते हैं। यदि हमें रोशनी की ज़्यादा रिक्वायरमेंट नहीं है तो हम इस Regulator से रोशनी को कम करके पावर को बचा सकते हैं। उसके साथ ही इस Experiment को आप काफ़ी जगह पर यूज कर सकते हैं। जहाँ पर हमें कम रोशनी की ज़रूरत है तो वहाँ पर हम Regulator से कम रोशनी कर सकते हैं। हमें छोटे bulb लगाने की ज़रूरत नहीं है, हम इस bulb को भी कंट्रोल कर सकते हैं और पावर को बचा सकते हैं। अब इस fan Regulator को हम फास्ट मूवमेंट करा के देखते हैं। आप देख सकते हैं जैसे ही हम इसको फास्ट मूवमेंट करा रहे हैं तो हमारा जो bulb है वो भी बहुत फास्ट तरीके से काम कर रहा है, बहुत तेज़ी से रोशनी बढ़ा रहा है, बहुत तेज़ी से रोशनी कम कर रहा है। तो इस Experiment का उपयोग हम किसी शादी या फिर पार्टी के अंदर भी कर सकते हैं। वहाँ पर हम डेकोरेटिव लाइट भी इसके द्वारा बना सकते हैं। तो फ्रेंड्स, इस आइडिया के द्वारा आप क्या-क्या कर सकते हैं मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं। और यदि ये वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो इस वीडियो को लाइक, शेयर तथा मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। Thank you दोस्तों, thank you so much for watching my video. Thank you, thank you so much. जय हिंद, जय भारत।